नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और खुशामदीद। Very very good evening to all of you people. This is your master teacher Harsh Priyam, जो कि आज आपके सामने लाइव है और आज बात करने वाले हैं हम लोग Jadavpur University के बारे में। बड़ा इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी है क्योंकि अभी खासकर इस साल तो बहुत ही ज्यादा लाइमलाइट में है, वैसे हमेशा से लाइमलाइट में रहा है क्योंकि बहुत ही ज्यादा बच्चों का फेवरेट सा है, बहुत ही अच्छे अच्छे पैकेजेस यहाँ पे जाते हैं, बट इस साल थोड़ा ज्यादा लाइमलाइट में रहा है क्योंकि इसके पैकेजेस तो भैया एकदम कहते हैं ना आसमान फाड़ के बाहर निकल रहे हैं। तो आज इस यूनिवर्सिटी के बारे में पूरा डिटेल जानेंगे कि भैया Jadavpur University में क्यों जाना चाहिए, क्या अच्छी अच्छी बातें हैं, and at the same time ये भी जानेंगे कि Jadavpur University में आप जा कैसे सकते हैं, क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, बाकी के सारे डिटेल्स भी। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। ये शुरू काहे नहीं हो रहा भैया? हो जा हो जा हो जा, खुल जा सिम सिम। ओ माय गॉड, मेरे को ऐसा क्यों महसूस हो रहा है कि ओ तेरी, ओके, ऐसा क्यों लग रहा है मुझे कि इसका ओके ये टच काम नहीं कर रहा, शिट। ओके, तो थोड़ी सी दिक्कत परेशानी महसूस हो रही है मुझे, माफी चाहते हैं आप लोगों से। चलो यार, तो शुरू करते हैं। खैर एनीवेज हो जाएगा, दिक्कत परेशानी चाहे जो भी आए हर्ष पे हम उसको डील कर लेगा। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं fees के बारे में, कैंपस के बारे में और placements के बारे में, ठीक है। और इसके अलावा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगी, कैसे इसमें जा सकते हो, वो सारे डिटेल्स भी बात करेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं। Let's get started. Here we खुल जाओ भैया, हाँ लेट्स गेट स्टार्टेड। शुरू करने के पहले जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, सो that कि ऐसे बेहतरीन वीडियोस आपके पास टाइम पर आते रहें, क्योंकि मैं इस चैनल पर आपको एकेडमिक और नॉन एकेडमिक दोनों टाइप के वीडियोस देता रहता हूं, तो कोई भी वीडियो आपसे छूटना नहीं चाहिए। इसके लिए मेक श्योर कीजिए कि आप चैनल पर सब्सक्राइब रहें। चलिए जी, तो Jadavpur University बेहतरीन सा कैंपस है, बड़ा सा कैंपस है। अगर आप नहीं जानते हैं या नहीं देखे हैं आप, आप तो वहां कभी अगर मौका लगे आपको जाकर देखने का तो देखिएगा जरूर, बहुत ही बढ़िया कैंपस है। हालांकि थोड़ा सा पुराना हो चुका है, कोलकाता अपने आप में शहर बहुत पुराना है। अब इसके बारे में डिटेल बात कर लेते हैं, तो जरा जल्दी से देख लो डिटेल क्या क्या है। तो भैया 1995 में ये 1955, भाई मैं सोचा ना 1995 कैसे, 55 में एस्टैब्लिश हुआ था। स्टेट लेवल यूनिवर्सिटी है, मतलब स्टेट गवर्नमेंट इसको मैनेज करती है। कलकत्ता वेस्ट बंगाल में है। कोलकाता में इसके दो कैंपस हैं, एक जादवपुर में और एक सॉल्ट लेक में। 56 एकड़ का पहले और दूसरा 26 एकड़ का। एक्रेडिटेड बाय एनएएसी का ए ग्रेड का कॉलेज है। 36 डिपार्टमेंट है इसके अंदर और टोटल नंबर ऑफ कोर्सेज 130 से ज्यादा ऑफर किए जाते हैं। तो अपने आप में बहुत ही बड़ा भव्य विशाल सा कैंपस है इसका। यूनिवर्सिटी भी बहुत बड़ा है और बहुत सारी चीजें अंदर में होती है, तो काफी बढ़िया सा प्लेस है, आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा इस जगह में पढ़ने में। अब और आगे बढ़ते हैं। Courses offer under graduate, post graduate, doctoral programs, तो सारी चीजें होती है बिकॉज अपने आप में पूरा पूरा यूनिवर्सिटी है, तो यहाँ पे सारी चीजें होती हैं, ठीक है। साइंस, आर्ट्स, इंजीनियरिंग, टेक्नोलॉजी, सब चीज में ये लोग कोर्सेज देते हैं।
अब चार है इसका रैंकिंग यूनिवर्सिटी के अंडर में, मतलब एनआईआरएफ रैंकिंग की बात की जा रही है, तो फोर है यूनिवर्सिटी के कैटेगरी में, टेन रैंक है इसका इंजीनियरिंग की कैटेगरी में और थर्टीन रैंक है ओवरऑल कैटेगरी में। तो ओवरऑल एनआईआरएफ रैंकिंग भी इसकी बहुत अच्छी है, आप इसके रैंकिंग से ही देख के समझ सकते हैं कि भैया कितना बढ़िया कॉलेज होगा ये, सरकारी रैंकिंग में इतने अच्छे हैं। अब अगर fees की बात करें तो अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम जो बैचलर्स के लिए जिसको तुम एम कर रहे हो, बीटेक का चार साल का जो fees है, चार साल का फर्स्ट ईयर का fees जो है नौ हजार छह सौ रुपए, ठीक है। तो एक साल में नौ हजार रुपए fees लग रहा है, इससे ज्यादा मतलब और क्या सस्ता हो सकता है नौ हजार रुपए में। अब कैसे जा सकते हो बीटेक, कैसे कर सकते हो, WBJEE के थ्रू। उसके बाद बी भी है, कुछ जगहों पे कुछ प्रोग्राम्स में बी कराते हैं, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग, तो भैया इसमें ये भी चार साल का है, एक साल का fees नौ हजार छह सौ, WBJEE के थ्रू जा सकते हो। फिर बी फार्मा है, बैचलर ऑफ फार्मेसी, इसके लिए भी WBJEE लगता है, नौ हजार छह सौ, चार साल का कोर्स। क्लियर। आगे बढ़ते हैं, बीएससी भी कर सकते हैं, बीआर्क और बीए, ये तीनों भी होता है, आपको पता होना चाहिए, बीएससी फिजिक्स, बीएससी केमिस्ट्री, तो बैचलर ऑफ साइंस भी बच्चे करते हैं, बीआर्क तो आर्किटेक्चर वाला, और बीए मतलब बैचलर ऑफ आर्ट्स, जहां पे BA in history, BA in civics, political science, ऐसा सब कुछ करते हैं या लैंग्वेजेस में करते हैं, तो आर्ट्स के सब्जेक्ट हो गए। इनकी fees बहत्तर सौ, बारह हजार और बहत्तर सौ। इनके लिए एकेडमिक मेरिट्स लगता है बीएससी करने के लिए, आर्किटेक्चर में तो नाटा होता है, और यहाँ पे बीएस, बीए करने के लिए एकेडमिक मेरिट्स के साथ यूनिवर्सिटी का एक एग्जामिनेशन देना होता है। क्लियर है, सबको समझ में आ गया? तो सारे डिग्रीज भी समझ में आ गए। अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Candidate need to complete ten plus two PCM combination with sixty percent marks. तो पीसीएम में एग्रीगेट चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स, ये इनका रिक्वायरमेंट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। और इंग्लिश एक कंपलसरी सब्जेक्ट होना चाहिए इनके पास, ये ये कहते हैं। इस इंग्लिश कंपलसरी सब्जेक्ट में थर्टी परसेंट मार्क्स मिनिमम चाहिए, तभी जाके काम बनेगा। समझ पाए? क्लैरिटी है? चलिए और आगे बढ़ते हैं। क्या क्या होते हैं बीई बीटेक में कोर्सेज? तो chemical, civil, computer science, construction, electrical, electronics, food technology, information technology, IT, instrumentation, mechanical, metallurgy, power engineering, printing and production engineering. ये सारे के सारे इंजीनियरिंग के कोर्सेज हैं जो ये लोग ऑफर करते हैं। ठीक, और आगे बढ़ते हैं और डिटेल देखते हैं। WBJEE का जो, बिकॉज सारे के सारे इंजीनियरिंग में तुम जाओगे कैसे WBJEE देके, तो WBJEE का पेपर पैटर्न कैसा, कैसा होता है? तो पेपर में दो पेपर होते हैं, एक पेपर वन, पेपर टू। पेपर वन में मैथमेटिक्स होता है, पेपर टू में फिजिक्स केमिस्ट्री होता है। ठीक है, एग्जामिनेशन का ड्यूरेशन चार घंटे का होता है इनका। टाइप ऑफ क्वेश्चन सारे के सारे एमसीक्यू होते हैं। टोटल मार्क्स दो सौ नंबर का, ठीक है, सौ नंबर का पेपर वन, सौ नंबर का पेपर टू। आगे बढ़ते हैं। पेपर वन में दो पेपर वन and paper two includes questions that are divided into three categories. तीन कैटेगरी होता है, कैटेगरी वन, टू, थ्री। वन में वन मार्कर होंगे, टू में टू मार्कर और थ्री में टू मार्कर होंगे, लेकिन मल्टीपल करेक्ट ऑप्शंस होते हैं। मल्टीपल करेक्ट मतलब जैसे एमसीक्यू आएगा, चार ऑप्शन है, तो एमसीक्यू है, चार ऑप्शन है, तो चार में से कोई एक सही होगा, ये होगा कैटेगरी वन। चार में से कोई एक सही होगा, वो कैटेगरी टू वाला भी है। इसमें क्या है कि ये थोड़े से टफ वाले क्वेश्चंस होंगे। और जो तीसरे वाले की बात करें, two marker questions with more than one correct answer, इसमें चार ऑप्शन ही होंगे, बट चार में से हो सकता है एक, दो, तीन, तीनों सही हो, तो मल्टीपल करेक्ट आंसर्स होते हैं इसमें। इसके लिए नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, वन और टू कैटेगरी के लिए होती है। अब यहां तक की बात समझ में आ गई, तो ये पेपर वन पेपर टू दोनों में ऐसा होता है। अब WBJEE का मार्क्स वर्सेस रैंक थोड़ा सा जान लीजिए, बिकॉज आपको कहां जाना है वो रैंक पे डिपेंड करेगा। तो WBJEE में 200 नंबर का पेपर होता है, अभी अभी हमने देखा 200 नंबर का पेपर। 200 नंबर के पेपर में 190 से 200, मतलब बच्चे इतना नंबर भी लाते हैं, अगर इतना नंबर लाते हैं तो इससे ये समझ में आना चाहिए आपको कि भैया पेपर बहुत ज्यादा टफ नहीं है। 190 से 200 नंबर जब बच्चा लेकर आ रहा है, मतलब पेपर दिया जा सकता है, आसान है, ठीक है। अब इस 190 से 200 में आपका रैंक 1 से 61 आएगा, मतलब कंप्यूटर साइंस तो गारंटीड है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। 170 से 189, इसमें 100 से 150 तक का जाता है, ठीक है। यहां तक वन सिक्स, हंड्रेड से 150 के रैंक के आसपास में रहता है। एंड सिमिलरली नीचे जाते जाओ जाते जाओ। अब इसको ज्यादा अच्छे से समझने के लिए आपको जरूरी है कि आप लास्ट ईयर के कट ऑफ को जानो कि भैया WBJEE में लास्ट ईयर का कट ऑफ क्या था, तो उसको देखो। अगर देखोगे क्लोजिंग रैंक WBJEE 2022 का डेटा मिला, 23 का नहीं मिल पाया। तो 22 में क्या था, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग, कोई बच्चा वेस्ट बंगाल का है, होम स्टेट कोटा, तो रैंक 81 तक मिला है उसको। कोई कौन कौन बच्चा होम स्टेट कोटा है, जरा हाथ खड़े करो। और कोई बच्चा ऑल इंडिया कोटा पे है, ऑल इंडिया कोटा मतलब पूरा ऑल इंडिया कोटा, तो उसको रैंक 10 तक मिला है। तो ऑल इंडिया कोटा में थोड़ा कठिन है क्योंकि फीस बहुत कम है, क्वालिटी एजुकेशन है, पैकेजेस करोड़ों में जाते हैं। अभी इसके पैकेजेस दिखाएंगे इस साल का क्या पैकेज रहा है, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन में 265 तक गया है home state quota, all India quota 93 पे बंद हुआ है, ठीक। तो अब अगर आप ऑल इंडिया कोटा है तो आप इसको ध्यान में रखिए कि आप कहां तक जा सकते हो, आपको कौन सा ब्रांच है। जैसे इलेक्ट्रिकल हाँ अच्छा है, इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन अच्छा है, मैकेनिकल केमिकल उतना लोग लेते नहीं है, सिविल अच्छा है, फिर और नीचे आओगे तो नीचे वाले ब्रांचेस उतने बच्चे जनरली लेते नहीं है। तो अगर मैं सिविल तक कंसिडर करूं तो ये ग्रीन मार्क है 580, तो ऑल इंडिया कोटा वाला बच्चा जो है वो 580 रैंक तक में उसको आना पड़ेगा, तभी जाके Jadavpur University में कोई ठीक ठाक ब्रांच मिलेगा, ठीक है। होम स्टेट कोटा वाले बच्चे को ये करीबन 1760 तक में मिल जाएगा। अब इस रैंक को ध्यान में रखते हुए 1700 और 580 इधर आते हैं, तो 580 वाला जो बच्चा है वो, वो कहीं इस रैंक में, मतलब यहां तक में आ जाए तो बहुत अच्छी बात है, यहां तक में मतलब 150 नंबर आ जाए तो बहुत अच्छी बात है। तो जो ऑल इंडिया कोटा वाला बच्चा है वो 150 नंबर का टारगेट बना के चले कि मिनिमम 150 नंबर आने चाहिए, उससे कम नहीं। तो 150 लाना है ऑल इंडिया कोटा को आउट ऑफ 200।
ठीक बात। और होम स्टेट कोटा, तो होम स्टेट कोटा 1700 तक जा, जा सकता है। तो 1700 वाला, 1700 वाला दिख क्यों नहीं रहा है? अच्छा ये डायरेक्ट यहाँ पे आ गया। तो मोटा मोटी मान लो ना तुम कि 130 के आसपास तुमको चाहिए, 130 होम स्टेट वाले बच्चे को 130 आउट ऑफ 200, तो 20 नंबर के आसपास की रियायत होम स्टेट वालों को मिल गई। ठीक है, समझ गए, सबको क्लैरिटी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सौरभ जी करते हैं, उस पर बात करते हैं, चिंता नहीं कीजिए, करेंगे करेंगे। अब most requested batch is now coming. तो देखो यार, बहुत सारे बच्चों ने, हमने, मैंने पहले ही, जैसे आपको हमेशा बोलता हूँ ना कि यार चैनल पे सब्सक्राइब रहो, तुमको अच्छे अच्छे वीडियोस देता रहूंगा। तो मैंने all about WBJEE करके एक एग्जामिनेशन का एक वीडियो बनाया था। उस वीडियो पे बच्चों ने बहुत ही प्यार दिखाया और उस वीडियो पे एक टॉप रेटेड कमेंट आया था कि सर हमें WBJEE के लिए एक फ्री ऑफ कॉस्ट बैच चाहिए इस चैनल पे। मैंने बोला ठीक है, ले आते हैं। कोशिश करनी पड़ी, थोड़ा मेहनत करना पड़ा, बट मेहनत करते ही हमने WBJEE का लॉन्च कर दिया और कल ही ये वीडियो मैंने निकाला है जिसमें WBJEE का फ्री बैच मैंने लॉन्च किया है आप सारे बच्चों के लिए। और अभी से शुरू किया हूं, हालांकि हर हफ्ते एक सेशन दूंगा, बट धीरे धीरे आगे चल के एग्जामिनेशन के टाइम पे इसके फ्रीक्वेंसीज को बढ़ा देंगे। बट अगर अभी से तैयारी करोगे तो आने वाले टाइम में तो बहुत अच्छा कर लोगे। ठीक है, पक्की बात। तो अब ये वीडियो है, इसमें जाके देखिएगा, पूरा डिटेल बताया हूं कि WBJEE का फ्री बैच कैसे है, क्या है, कहां है। ठीक है, अब, अब बात करते हैं इसके placements की। तो placements का डेटा देख लो। तो 2022 का जो डेटा दिख रहा है वो ये है कि टोटल कंपनीज जो विजिटेड हैं वो 100 से ज्यादा हैं, 100 से ज्यादा कंपनीज विजिट की। हाईएस्ट पैकेज जो इन्होंने ऑफर किया 1.8 करोड़ पर एनम, मतलब 15 लाख रुपए पर मंथ। सोच पा रहे हो, थोड़ा बहुत सोच पा रहे हो सैलरी कितनी होगी? 1.8 करोड़ रुपीस पर एनम, हर साल 1 करोड़ 80 लाख रुपए दिया जाएगा फेसबुक के द्वारा। ये हाईएस्ट पैकेज गया। उसके बाद हाँ, सेकंड हाईएस्ट पैकेज जो था वो 1.4 करोड़ का था, ये गूगल ने दिया। और थर्ड हाईएस्ट पैकेज जो था वो 1.1 करोड़ का था, वो अमेजॉन ने दिया। तो तीन तीन पैकेजेस करोड़ में गए। ठीक है, ये, ये अपने आप में छोटी बात नहीं है, वो भी ऐसे कॉलेज के लिए जिसका fees सिर्फ नौ हजार दस हजार रुपए है। या नौ दस हजार रुपए में से अगर 1 करोड़ मिल रहा है, सोचो कितना रिटर्न हो गया है। अब आगे बढ़ते हैं। एवरेज पैकेज बीटेक का क्या रहा है? 10 लाख पर एनम। एवरेज भी देखो कितना अच्छा है। और हमेशा याद रखना, एवरेज और मीडियन, मीडियन थोड़ा सा ऊपर ही होता है एवरेज से, जनरली यही देखा गया है। तो मीडियन मतलब जिसमें मेजोरिटी बच्चों को पैकेज मिल रहा है। तो अगर मेजोरिटी बच्चों को दस पंद्रह लाख, पंद्रह लाख रुपए का भी पैकेज मिलता है तो क्या बुरा है? To start your career with at least 1 lakh rupees per annum, क्या बुरा है? बिल्कुल बुरा नहीं है। ठीक है, 84% रेट, ओवरऑल रेट रहा है placements का, मतलब 100 में से 84 बच्चे का placements हो गया, सिर्फ 16 का placements नहीं हुआ है। ये और खूबसूरत बात। और आगे बढ़ते हैं, पॉपुलर रिक्रूटर्स में कौन-कौन है? तो भैया एप्पल है, एचएसबीसी है, लिव प्योर है, ऐसे बहुत बढ़िया बढ़िया कंपनीज हैं। ठीक है, और आगे बढ़े, Kolkata nine Jadavpur University engineering grads bags one crore jobs. नौ बच्चों को एक करोड़ या उससे ज्यादा का पैकेज लगा है। देख पा रहे हो, एक दो की कहानी नहीं थी, नौ बच्चे ऐसे हैं जिनका एक करोड़ से ज्यादा का पैकेज लगा है। 2022 का न्यूज है। तो मैंने 23 का डेटा पूरा कोट नहीं किया क्योंकि 23 के डेटा के लिए ऑथेंटिक सोर्सेज नहीं थे मेरे पास, लेकिन आप सबने मेरे कुछ कुछ शॉर्ट्स सुने होंगे जिसमें 23 का 2023 में ऐसे बहुत सारी न्यूजेस आई हैं जहां पे अपने को ये सुनने में आया है कि भैया बच्चों ने एक करोड़ से ऊपर का पैकेज फोड़ा है जादवपुर से। तो 2023 में वही सेम ट्रेंड को फॉलो कर रहा है Jadavpur University, जहां पे करोड़ों के पैकेजेस लग रहे हैं। ठीक है, तो भैया अनडाउटेडली ये तो गो थ्रू कॉलेज है, मतलब हर हाल में लेना ही लेना चाहिए। ठीक है, ये बात पक्की हो गई। चलिए अब सब्सक्राइब तो कर लेना सारे लोग चैनल को, क्योंकि भैया ऐसा बेहतरीन कंटेंट मैं देता रहूंगा। इसके साथ साथ मैं एक और चीज पे बात करना चाहूंगा जो बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं। देखो अभी रिसेंटली Jadavpur University में एक रैगिंग का केस आया था, जिस केस के बाद काफी हाइप हुआ था क्योंकि उस बच्चा मतलब ही he took that extreme step. तो अब इस पे मैं क्या कहना चाहता हूं या मैं क्या बोलना चाहता हूं, देखो मेरा कुछ बोलना नहीं बोलना कोई मायने नहीं रखता, आ, इसलिए नहीं मायने रखता क्योंकि यार जिसका लॉस था होना था भैया उसका लॉस हो गया, बहुत बड़ा लॉस है ये अनडाउटेडली। मैं बस एक ही बात कहना चाहूंगा, जो बच्चा जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं अभी, देखो एक बात हमेशा ध्यान रखना, तुम जब जिंदगी में आगे बढ़ रहे होगे ना तो बहुत सारे ऐसे लोग होंगे, बहुत सारे ऐसे हाथ होंगे, बहुत सारी ऐसी ताकतें होंगी जो तुमको पीछे खींचने की कोशिश करेंगी। कई बार ये हाथ, ये लोग, ये अपने होते हैं, लेकिन कई बार ये लोग अपने नहीं भी होते हैं और बाहर वाले होते हैं, चाहे वो अपने हो चाहे वो पराये हो। हमेशा याद रखना बेटा, जिंदगी आपको थाल में परोस कर नहीं मिलेगी। उस जिंदगी में अच्छा मुकाम हासिल करने के लिए आपको भागना होगा और अपने हक के लिए लड़ना होगा। तो आप कभी भी कुछ मुश्किल परिस्थिति आती है तो हमेशा याद रखिएगा, आपको गिव अप नहीं मारना है, आपको लड़ना है, क्योंकि लोग कोशिश करते रहेंगे हमेशा आपसे आपका हक छीनने का। तो आप ऐसी परिस्थितियों में जब भी फंसे, जब भी पड़े, तो हमेशा याद रखिएगा you have to fight back, you have never, you you should never give up. ठीक है, गिव अप कभी मत कीजिए। और ध्यान रखिएगा, देखिए ये जो जो भी चीजें परेशानियां जिंदगी में आती है ना, वो हमेशा टेम्परामेंटल होती है, मतलब वो टेम्पररी होती है, वो एक वक्त के बाद, वो एक फेज के बाद बीत जाती है। तुमको इस पे एक बहुत अच्छी सी कहानी सुनाता हूं। ये कहानी आज तक मैंने यूट्यूब पे कभी किसी को नहीं बताई है, ये शायद मैं, मुझे, मेरे घर वालों को और मेरे दोस्तों को पता है, और किसी को नहीं पता है। तो ये बात है साल 2014 की, हाँ 2014 की। तो साल 2014 में तुम लोग ये जो रैगिंग वाला जो तुम केस बता रहे हो ना, एक ऐसा ही कुछ सिमिलर केस 2013-14 में मेरे साथ हुआ। वो टाइम था जब मैं भी कॉलेज में पढ़ता था, मैं अपने हॉस्टल में रहता था, और हॉस्टल में मुझे मेरे जो हॉस्टल के दोस्त लोग थे उन लोगों से अनबन हो रही थी। अनबन इसलिए हो रही थी क्योंकि मैं आ, मतलब बहुत ही ज्यादा थोड़ा सा मैं स्मोकिंग नहीं करता हूँ और मेरे को उस स्मोकिंग के धुएं से बड़ा एलर्जी सा होता है। तो मेरे हॉस्टल में कुछ ऐसे बच्चे आ गए थे या आते रहते थे जो बाहर के डे स्कॉलर्स थे, और उनकी कुछ उल जलूल आदतें थी भाई, सिगरेट वगैरह पीना, सिगरेट के साथ कुछ और चीज़ों का नशा, और वो सारी चीज़ें वो मेरे कमरे में करते थे और मुझे इस बात से बड़ी परेशानी होती थी। तो फिर मैंने आवाज़ उठाई, मैंने उनको बोला पहले, फिर वो नहीं सुने, वो नहीं सुने तो मैंने प्रोफेसर को कंप्लेन किया, फिर प्रोफेसर ने एक्शन लिया, तो उससे वो काफ़ी ज़्यादा परेशान, खफा हो गए थे। और ये सारी बात मैं आपको बता रहा हूं जब मैं खुद थर्ड ईयर में था, तो वो रैगिंग का सीन नहीं था, लेकिन देखो रैगिंग से ज्यादा खतरनाक था। कैसे? जब थर्ड ईयर में मैं हुआ और ये सारी चीजें मेरे साथ हुई, तो मैंने प्रोफेसर को बताया, प्रोफेसर ने उन लोगों को काफी झाड़ा उड़ा, डांट डूट पड़ी, उसके बाद उन लोगों को वार्निंग दी गई। तो उन लोगों ने एक पर्सनल वेंडेटा ले लिया कि यार इस इस लड़के की वजह से हमारे को इतना प्रॉब्लम हुआ है, हमारी इतनी बेइज्जती हुई। तो उन्होंने क्या किया, लड़ाई बढ़ते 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 इस एक्सट्रीम स्टेप पे पहुंच गई कि उन लड़कों ने पेट्रोल डाल के मेरी गाड़ी जला दी। अब जस्ट इमेजिन करो, मैं जब अपने कॉलेज में पढ़ता था तो मेरे पास इतने पैसे नहीं होते थे कि मैं तीन टाइम खाना खा सकूं, मैं सिर्फ दो टाइम खाना खाता था। लिटरली मेरे पास इतने पैसे नहीं होते थे। मैंने किसी तरीके से आ, पैसे जोड़ जोड़ कर, वो भी तीन साल की कमाई जोड़ जोड़ कर, बचा बचा कर मैंने एक बाइक खरीदी थी सेकेंड हैंड दस बारह हजार रुपए में। और वो बारह हजार की जो बाइक थी ना, वो दो लोग मिलकर खरीदे थे, मैं और एक मेरा दोस्त। मैंने छह हजार रुपए दिए थे, मेरे उस दोस्त ने छह हजार रुपए दिए थे। और वो इसलिए खरीदी थी क्योंकि उस बाइक से हमें कोचिंग जाना था, क्योंकि मैं गेट की तैयारी कर रहा था। अब इमेजिन करो कि ऐसी परिस्थिति में क्या हालत होगी जब माँ बाप के पास पैसे नहीं, मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं दो टाइम से तीन टाइम का खाना कर पाऊं, सिर्फ दो ही टाइम खाता था जो हॉस्टल में मिलता था, बाहर कुछ खाना नहीं खा पाता था। कई बार ऐसा होता था कि मन करता था समोसा खा लूं, तो समोसा खाने का बजट नहीं होता था, दस रुपए नहीं होते थे। ऐसी परिस्थिति में मैंने एक बाइक खरीदी और उन लोगों ने उस बाइक को जला दिया। तो और ये सत्य घटना बता रहा हूं, ये मेरे साथ हुआ है। अब देखो बहुत मुश्किल हालात थे, मुझे भी बहुत ज्यादा बुरा महसूस हो रहा था। मैं सोच रहा था क्या करूं इस जीवन में, मतलब कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा था। एक टाइम के बाद प्रोफेसर्स ने साथ देना बंद कर दिया, उन लड़कों का बदमाशी इतना ज्यादा बढ़ गया था कि मतलब तुम देख ही रहे थे भैया, पेट्रोल डाल के गाड़ी जला दी, मतलब बहुत ही बड़ी चीज है। लेकिन फिर भी उस वक्त मुझे मेरे पिताजी ने एक बात समझाई कि Harsh, just hold it, just stay in the moment, तुम आगे बढ़ते जाओ, कुछ जवाब देने की जरूरत नहीं है, तुमको कुछ रिएक्शन करने की जरूरत नहीं है, बस स्टे इन द मोमेंट, अपने आप ये आंधी पीछे चली जाएगी। विश्वास मानो मैंने बस वही किया। मेरी वो गाड़ी चली गई, मेरे पास, मैं कोचिंग कैसे जाऊंगा मुझे नहीं पता। पापा ने बोला कि ठीक है, मैं समझ रहा हूं कि तुमको कोचिंग जाने में दिक्कत होगी, देखो कहीं से मैनेज कर सकते हो कुछ दोस्त वगैरह से, या फिर पैदल जाओ। लिटरली मुझे पैदल जाना पड़ा। मैंने कई वक्त, बहुत वक्त तक मैंने मैं पैदल गया। मेरी कोचिंग चार पांच किलोमीटर दूर थी, पैदल गया, बहुत मुश्किल होती थी। बट उन सारी परिस्थितियों से मैं उभर कर निकला। ठीक है, उस वक्त मेरे को इमीडिएट एक लॉस भी हुआ कि इन परिस्थितियों के कारण से मैं मेंटली इतना ज्यादा परेशान हो गया था कि मैं अपना एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पाया जो गेट का एग्जामिनेशन होता था।
लेकिन शायद जिंदगी को कुछ और मंजूर था, जिंदगी ने मेरे लिए कुछ और बढ़िया लिख रखा था अपने, अपने कहते हैं ना किस्मत के दरवाजे में। वो सारी चीजें मुझे मिली और आज मैं जिस लेवल पे हूं, जिस, जिस लेवल के सक्सेस को एंजॉय करता हूं, आज जब मुड़कर मैं उन लोगों को देखता हूं, यू वोंट बिलीव, मैं नाम नहीं ले रहा हूं उनमें से, अब पता नहीं शायद जिन, जिन लड़कों ने मुझे, मुझे पता है कि उन लड़कों ने मेरी बाइक जलाई थी, क्योंकि वो रात का समय था तो किसी को पता नहीं चला कि किसने बाइक जलाई, बट मुझे पता चल गया था सोर्सेस के थ्रू कि किसने जलाई। मुझे आज भी पता है, उसमें से एक मेरा दोस्त है, आज भी दोस्त है, क्योंकि उसको यही लगता है कि मुझे नहीं पता कि उसने बाइक जलाई, तो लेकिन मुझे पता है आज भी वो मेरा दोस्त है। यू वोंट बिलीव, वो दिल्ली में रहता है। अभी कुछ एक साल पहले उसकी शादी हुई है, एक डेढ़ साल पहले उसकी शादी हुई है, शायद बच्चा वच्चा भी होने वाला है। And he is earning right now somewhere around twenty eight thousand rupees per month. अट्ठाईस हजार रुपए पर मंथ वो बंदा कमाता है। दिल्ली में रहता है, वाइफ भी है, बच्चा उच्चा भी होने वाला है, अट्ठाईस तीस हजार रुपए। अब आज जब मैं पीछे मुड़कर देखता हूं तो मेरे को, मतलब मैं कुछ बोलता नहीं हूं, लेकिन कहते हैं ना कि किस्मत खुद ब खुद बता देती है कि कौन जीत रहा है और कौन हार रहा है। तो बेटा सारे बच्चों को ना मैं यही कहना चाहता हूं कि देखो ये ये टेम्परामेंटल है। उस, उस, उस लड़के ने मेरी बाइक जला दी, पेट्रोल निकालकर दारू के नशे में उसने मेरी पूरी पूरी मतलब मेहनत की कमाई, वो छह हजार रुपए मुझे पता था कि कितना मुश्किल से मैंने कमाया था, वो पूरी की पूरी बाइक उसने जला दी। लेकिन ठीक है, अगर उस वक्त मैं परेशान हो लेता, कोई एक्सट्रीम स्टेप ले लेता तो शायद मेरे लिए नुकसान था, लेकिन मैं उससे बाहर निकल आया। आज वो एक बाइक क्या, मतलब अभी दो साल पहले की बात है कि मैं मतलब ऐसे ही मैं और मेरी वाइफ जा रहे थे, तो मेरी वाइफ ने बोला कि यार आप ऑटो से जाते हो अच्छा नहीं लगता। मैंने बोला अच्छा बताओ क्या करना है। तो वाइफ ने बोला कि कार है लेकिन हमारे पास एक स्कूटी नहीं है, तो कार से जहाँ जाना होता है वहाँ जाते हैं, बट कई जगह ऐसा होता है कि हमें स्कूटी पे घूमने का मन करता है। जस्ट मेरी वाइफ ने ये बोला, मैंने बोला चलो एक स्कूटी खरीद लेते हैं। तो मैं हाफ पैंट पहना हुआ था, I was in my night dress, half pant पहना हुआ था। मेरी वाइफ और मैं ऐसे ही घूमते घूमते हाफ पैंट में शोरूम में गए और मैंने बोला यार वो स्कूटी दे दो थोड़ा। And they were very amazed, मतलब वो लोग, उनको लग रहा था क्या मजाक कर रहा है क्या, मतलब देन ही आस्क्ड मी कि सर कब प्लान कर रहे हैं स्कूटी लेने का, मतलब ये गाड़ी वाले लोगों का होता है ना। मैंने बोला अभी, तो बोला अभी मतलब सर अभी? बोला हाँ अभी, आ, नहीं दे सकते हैं क्या? तो बोला नहीं नहीं सर दे सकते हैं ना। मैं बोला कितना देर लगेगा? तो बोला सर आधा घंटा। मैं बोला ये लीजिए पैसे, जल्दी से गाड़ी निकालिए, मैं गाड़ी से ही घर जाऊंगा। दे वर अमेज्ड कि यार एक ऐसा इंसान सामने बैठा हुआ है जो एक लाख रुपए तुरंत ऐसे ही निकाल के हाफ पैंट में आया, सुबह सुबह का टाइम था, साढ़े नौ बजे थे, मैंने स्कूटी खरीद ली। तो यार मैं तुमको ये बताना चाहता हूं कि एक वो जमाना था जब मैंने सिर्फ छह हजार रुपए लगा के एक सेकेंड हैंड बाइक खरीदी थी, जिसको इस बंदे ने जला दिया।
और आज ये जमाना है कि ये बंदा अट्ठाईस हजार रुपए पर मंथ की नौकरी कर रहा है और मुझे शायद एक लाख रुपए की गाड़ी खरीदने में भी कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ा। मतलब I I just went into the showroom और मैंने बोला हाँ यार दे दो, मेरी वाइफ ने बोला है कि स्कूटी होना चाहिए, और वो भी वाइफ ने इसलिए बोला स्कूटी होना चाहिए, she said कि फील होता है कभी कभी कि कहीं हम लोग स्कूटी पे भी घूम पाए, हमारे पास कार है बट स्कूटी नहीं है। मैंने बोला हाँ ठीक है ले लेते हैं। तो अब तुम समझ पा रहे हो, और किस्मत ऐसे ही जवाब देती है। कहते हैं ना ऊपर वाले की लाठी में आवाज नहीं होती, लेकिन ऊपर वाले की लाठी दिखती है। तो बेटा इस बात का हमेशा ध्यान रखना, और ये बात मैं इस इस वाक्य पे बता रहा हूं जिस बच्चे ने इतना एक्सट्रीम स्टेप लिया। देखो उस बच्चे ने तो ले लिया, अब वो वापस नहीं आ सकता, लेकिन तुम हमेशा याद रखना आने वाले जीवन में तुम्हारे सामने भी ऐसी परिस्थितियां आएंगी जिन परिस्थितियों में तुम्हें यह महसूस होगा कि यार हो नहीं पा रहा है, गिव अप मार देते हैं, बहुत मुश्किल हालात लगेंगे। बट उस वक्त मेरी ये कहानी याद रखना कि जब सारे रास्ते बंद होते हुए देखें, जब हमेशा लगे, जब ऐसा लगे कि अब कुछ नहीं हो रहा है, सब कुछ गलत हो रहा है मेरे साथ, कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, तो ध्यान रखना सुबह होने वाली है, तुम बस वहीं रुक जाओ, आगे भी नहीं बढ़ोगे तो कोई बात नहीं, वहीं खड़े रह जाओ, अपने आप वो तूफान चला जाएगा। और अगर हो सकता है आगे बढ़ते रहो, धीरे धीरे ही सही आगे बढ़ते रहो, अपने आप वो तूफान निकल जाएगा। ठीक है, तो just stay there, stay strong, you will win. ठीक है, तो that was all for this video guys. Channel पे सब्सक्राइब रहना for all such beautiful content. यहाँ पे मैं आप लोगों को देता रहूंगा, मोटिवेट भी करता रहूंगा और ऐसा बेहतरीन कंटेंट भी देता रहूंगा। मिलते रहे, मिलते हैं अब अगले सेशन में, तब तक के लिए take care, bye bye, good night.